Hindu calendar के अनुसार माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को देवी मां सरस्वती का प्राकट्य दिवस मनाया जाता है। ग्रंथों के अनुसार इस दिन देवी सरस्वती प्रकट हुई थी। तब देवताओं ने देवी स्तुति की। स्तुति से वेदों की रचनाएं बनी और उनसे वसंत राग, इसलिए इस दिन को वसंत पंचमी के रूप में मनाया जाता है। इस बार आज यानी चौदह फरवरी बुधवार को वसंत पंचमी पर्व मनाया जाएगा। वसंत का सीधा सा अर्थ है सौंदर्य। शब्द का सौंदर्य, वाणी का सौंदर्य, प्रकृति का सौंदर्य, प्रवृत्ति का सौंदर्य। आकृति के आंचल में जब अनेकानेक पुष्प मुस्कुराते हैं, जब कोयल की कून कून कानों में मिठास घोलती है, जब पेड़ पुष्प अपना परिधान बदलते हैं और जब वाणी मधुरता का अमृत पान करती है, तो सुनते देखते ही पहला शब्द निकलता है, वाह, अद्भुत, विलक्षण, अनुपम। वास्तव में यही बसंत है। तभी तो इसे ऋतुराज की संज्ञा दी गई है। ऋतु विचिका में दो ऐसे मास हैं जो हमारे मन को सीधे सीधे प्रभावित करते हैं, एक सावन और दूसरा वसंत। दोनों ही मास को साहित्य, समाज, समरसता, संगीत और सकारात्मकता से जोड़ा गया है। कालिदास से लेकर आज तक के अनेक रचनाकारों को ये मास आनंदित करते हैं। बसंत के पर्व का विस्तार अधिक है क्योंकि इससे और भी बहुत से सकारात्मक तत्व जुड़े हैं। मां सरस्वती वाणी एवं ज्ञान की देवी हैं। ज्ञान को संसार में सभी चीजों में श्रेष्ठ कहा गया है। इस आधार पर देवी सरस्वती सभी से श्रेष्ठ हैं। कहा जाता है कि जहां सरस्वती का वास होता है वहां लक्ष्मी एवं काली माता भी विराजमान रहती हैं। इसका प्रमाण है माता वैष्णो का दरबार, जहां मां सरस्वती, मां लक्ष्मी, मां काली ये तीनों महाशक्तियां साथ में निवास करती हैं। जिस प्रकार माता दुर्गा की पूजा का नवरात्र में महत्व है, उसी प्रकार वसंत पंचमी के दिन सरस्वती पूजन का महत्व है। सरस्वती पूजा के दिन यानी माघ शुक्ल पंचमी के दिन सभी शिक्षण संस्थानों में शिक्षक एवं छात्रगण सरस्वती माता की पूजा एवं अर्चना करते हैं। सरस्वती माता कला की भी देवी मानी जाती हैं, अतः कला क्षेत्र से जुड़े लोग माता सरस्वती की विधिवत पूजा करते हैं। छात्रगण सरस्वती माता के साथ साथ पुस्तक, कॉपी एवं कलम की पूजा करते हैं। संगीतकार वाद्य यंत्रों की, चित्रकार अपनी तूलिका की पूजा करते हैं। दोस्तों, आइए अब सुनते हैं सरस्वती पूजा की पौराणिक व्रत कथा। दोस्तों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट में हमें जरूर बताएं आपको यह कथा कैसी लगी। दोस्तों, सृष्टि की रचना के समय ब्रह्मा जी ने महसूस किया कि जीवों की सृजन के बाद भी चारों ओर मौन छाया रहता है। उन्होंने विष्णु जी से अनुमति लेकर अपने कमंडल से जल छिड़का, जिससे पृथ्वी पर एक अद्भुत शक्ति प्रकट हुई। छह भुजाओं वाली इस शक्ति रूप स्त्री के एक हाथ में पुस्तक, दूसरे हाथ में पुष्प, तीसरे और चौथे हाथ में कमंडल और बाकी के दो हाथों में वीणा और माला थी। ब्रह्मा जी ने देवी से वीणा बजाने का अनुरोध किया। जैसे ही देवी ने वीणा का मधुर नाद किया, चारों ओर ज्ञान और उत्सव का वातावरण फैल गया। वेद मंत्र गूंज उठे। ऋषियों की अंतः चेतना उन स्वरों को सुनकर झूम उठी। ज्ञान की जो लहरियां व्याप्त हुई, उन्हें सृष्टि चेतना ने संचित कर लिया। तब से इसी दिन को बसंत पंचमी के रूप में मनाया जाने लगा। दोस्तों, आशा करता हूँ यह कथा आपको पसंद जरूर आई होगी। आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट में हमें जरूर बताएं आपको यह कथा कैसी लगी। इसी के साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री कृष्ण।